नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं एक और नई ताजा वीडियो में। यह वीडियो मिथुन राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि कहते हैं ना, मनुष्य के जीवन में खुशियां आती जाती रहती हैं। मनुष्य के जीवन में कभी ऐसा पल आता है जब इन लोगों को अपार सफलताओं की प्राप्ति होती है, खुशियां हर छोर से हर ओर से प्राप्त होता है। परंतु जब दुख तकलीफें आने की होती हैं, जब परेशानियां आने की होती हैं, तो ये रास्ता देखे बिना मनुष्य के जीवन में समाहित हो जाता है। ऐसे में मिथुन राशि वाले जातकों के जीवन में कुछ ऐसा ही हाल होने वाला है। मिथुन राशि के जातकों को नए वर्ष के आगाज में नई खुशखबरी की प्राप्ति होंगे। अलग अलग क्षेत्रों से इन लोगों को कामकाजों में सफलता मिलेंगी, परंतु मनुष्य के जीवन में हर समय एक समान नहीं होता है। ऐसे में आपके बार मिथुन राशि वाले जातकों के जीवन में काला साया मंडरा रहा है। आपको कई प्रकार की मुसीबतों का समाधान भी करना पड़ सकता है। आपके जीवन में आपको कई प्रकार के ऐसी भी परिस्थितियों का निर्माण हो सकता है जो आपको परेशान कर सकता है। लगातार इस वीडियो के अंत तक बने रहें। इस वीडियो का कोई सा भी पार्ट अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें। माता रानी के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। माता रानी आपके सभी बिगड़े हुए काम काजों को बना देंगे। तो मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को कठिनाइयों को दूर करने और प्रगति की ओर बढ़ने में सक्षम होंगे। आपकी मेहनत का अप्रत्याशित रूप से खूबसूरती से भुगतान किया जाएगा। व्यावसायिक रूप से आपके पास अपनी आर्थिक पक्ष में वृद्धि लाने के लिए कुछ नए अवसर भी प्राप्त होंगे, वित्तीय लाभ भी प्राप्त होंगे। नए साझेदारी में होने की संभावना बढ़ सकती है। मित्रों, इस समय बढ़े हुए खर्चों के कारण आपके साझेदारी में कुछ समस्याएं पनप सकती हैं। आप थोड़े लापरवाह मूड में हो सकते हैं। आपको संपत्ति के मामलों में और पारिवारिक संबंधों पर भी नजर जरूर रखनी चाहिए। नए वाहन और संपत्ति खरीदने के लिए आप अपने योजनाओं को स्थगित कर सकते हैं। आपके जीवन में इस समय लाभ की प्राप्ति होंगे। नौकरी पेशा वाले जातकों को अधिकारियों के साथ संबंधों को बेहतरीन करने के मौके भी प्राप्त होंगे। आप अपने बॉस पर हावी होने की कोशिश न करें, वरना आप खुद को मुसीबत में पा सकते हैं। धन संबंधित मामले में आपके पिता की सलाह आपके लिए मददगार साबित होंगे। माता पिता का सुख भी आपके जीवन में बढ़ोतरी होंगे। आपको जीवन साथी के साथ कहीं घूमने फिरने या फिर कहीं मनोरंजकदायक यात्राओं पर भी जाने के मौके मिलेंगे। आप बहुत ही हंसमुख और काफी खुश रहेंगे। आपके पास नए अवसर भी होंगे। मिथुन राशि के जातकों को वरिष्ठ लोगों का सहयोग भी प्राप्त होने वाला है। वित्तीय स्थितियों में आपका सुधार होने वाला है। आपका पारिवारिक जीवन में काफी अच्छा रहने वाला है। आपके अच्छे स्वास्थ्य में बढ़ोतरी होंगे। सामान्य रूप से बेहतर होंगे, आपकी लोकप्रियता में बढ़ोतरी होंगे। मिथुन राशि के लोगों को इस अवधि में निवेश करने के लिए आपका समय बहुत ही शानदार रहने वाला है। आपको धन निवेश करने के मौके भी प्राप्त होंगे। व्यापार व्यवसाय को लेकर आपके किस्मत जागने वाली है। आपके सारी के सारी स्थितियों में बड़ा परिवर्तन होने वाला है। आपको लगातार धन दौलत की प्राप्ति होंगे। आपको इस समय कई प्रकार के सुख समृद्धि की प्राप्ति भी होने वाली है। आपके जो भी झगड़ेलू परिवार के लोगों का सदस्य भी आपके जीवन में सहयोग करेंगे। आपके करियर में बेहतरी की प्राप्ति होंगे। वहीं आपको अपने क्षमताओं का प्रदर्शन करने के लिए पर्याप्त अवसर भी मिलेंगे। राजनेताओं को नई ज़िम्मेदारी मिल सकती है। सिनेमा और मीडिया से जुड़े लोगों को अपने आप को व्यस्त रखने के लिए पर्याप्त काम होंगे। बच्चे और परिवार भी अपने उपक्रमों में अच्छी सफलता दिखवाएँगे। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में कई प्रकार के बदलाव होने वाले हैं। आपको किस्मत का साथ मिलने के साथ साथ जीवन में आपके जो भी दुख तकलीफें, समस्याएँ, संकट और आर्थिक तंगियाँ से आप घिरे हैं, उन सबों से आपको छुटकारा मिल सकता है। आपको ज़िंदगी के सारे लम्हों को काफ़ी हसीन तरीके से जीतेंगे, मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। इस समय भाग्य के सितारे भी आपका साथ देने वाले हैं और भाग्य के सितारे आप पर मेहरबान रहने के कारण आपके जीवन के सारी समस्याओं से भी आपको छुटकारा प्राप्त हो सकता है। आपको खुशखबरी मिल सकती है। आपके जीवन में आपको विशेष ऐसे खुशखबरी मिलेंगी जिनसे कि आप अपने जीवन में काफ़ी बड़े लाभदायक असीम कृपा प्राप्त कर सकते हैं। बेरोजगार लोगों को अच्छी नौकरी का अवसर मिल सकता है। आप लोगों को आर्थिक ज़िंदगी में सुधार करने के मौके मिल सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपको उन्नति भी प्राप्त होंगी। परिवार का वातावरण काफ़ी खुशनुमा रह सकता है। आपका आने वाला समय बहुत ही अच्छा रह सकता है। आपके सुख शांति के स्तर में बढ़ोतरी होंगी। बड़े अधिकारी का पूरा सपोर्ट मिल सकता है। आपके द्वारा किए गए कार्य भी भविष्य में सफलता दिलवाने में मदद कर सकते हैं। लंबे समय से चली आ रही पुरानी समस्याओं को पुराना आप उचित विचार कर सकते हैं। ऑफ़िस में सरकारी क्षेत्र में कुछ ज़रूरी बदलाव हो सकते हैं। आर्थिक स्थिति में पहले से काफ़ी और अधिक सुधार हो सकता है। आपको कार्य क्षेत्र में विशेष बड़ी खुशखबरी करने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। आपका दिन बहुत ही अच्छा रहेगा। आपको कड़ी मेहनत से सफलता अवश्य हासिल होंगी। निवेश के क्षेत्र में आपकी आर्थिक स्थिति भी काफ़ी अच्छी होंगी। आपका समय मौज मस्ती और हर उल्लास में काफ़ी व्यतीत हो सकते हैं। आपको अपने स्वभाव में बदलाव करने के मौके मिल सकते हैं। व्यवसायिक जीवन के अनुसार आपके जीवन में काफ़ी अच्छा खासा परिवर्तन हो सकता है। आर्थिक लिहाज के लिए आपका समय काफ़ी अच्छा रह सकता है। कार्य क्षेत्र में विशेष बड़ी खुशखबरी हासिल होंगे। आपको जीवन में लगातार मनोकामनाओं को पूर्ण करने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। आपके गरीबी का जीवन भी हमेशा के लिए आप छोड़ देने वाले हैं। आपको अपने जीवन में कई प्रकार के खुशियों की प्राप्ति होंगे। आप अपने लव पार्टनर के साथ मिलकर कई प्रकार के मूल्यवान चीज़ों की प्राप्ति कर सकते हैं। प्रेम संबंधित मनोकामनाएँ भी पूरी होंगी। नए प्रेमी प्रेमिका के संबंध बेहतर होंगे। प्रपोजल के मामले में बड़ी सफलता मिल सकते हैं। आपको दैनिक जीवन में नई नई खुशखबरी मिल सकते हैं। परिवार में खुशी का माहौल रह सकता है। आने वाले समय आप अपने सदुपयोग कर सकते हैं। आपको अपने कोई उत्साहवर्धक सूचना मिल सकती है। नौकरी करने वालों को पदोन्नति मिल सकते हैं। इसके अलावा वेतन की बढ़ोतरी हो सकती है। धनलाभ के लाभ के साथ खुशियों का आगमन होंगे। आपको अपने जीवन के सबसे बड़ी खुशखबरी अवश्य हासिल होंगी। आपके रोने के दिन भी खत्म हो चुके हैं। आपको अपने व्यापार में उच्चतम ऊंचाई पर ले जाने के मौके मिल सकते हैं। निवेश के बारे में आपको कोई अच्छी सलाह मिल सकती है जो आपके लिए लाभप्रद होंगी। मिलजुल कर जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य हासिल होंगी। आपके अटके हुए कार्य भी तेजी से बनेंगे। आपके बिगड़ी हुई किस्मत भी आपके बिगड़ी हुई आर्थिक स्थिति में सुधार होंगे। घरेलू सुख सुविधाओं में वृद्धि होंगी। आपको कोई अच्छी नौकरी मिल सकती है। आपके लिए आने वाला समय बेहद शुभ रहने वाला है। जीवन साथी को भी तरक्की के अवसर भी मिल सकते हैं। आप लोगों को उन्नति के साथ साथ जीवन की हर खुशियां हासिल होंगी। आपके जीवन में विनाशकारी शक्तियों का नाश होंगे। आपकी मनोकामनाएं अवश्य पूरी होंगी। आपको अपने जीवन में नई खुशखबरी मिलने के योग नजर आ रहे हैं। आपको अपने कार्य क्षेत्र के अलावा अपने मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। आपके लिए आने वाला समय बेहद ही शुभ रहने वाला है। आपके परिवार में सुख समृद्धि का निवास होंगे। आप आर्थिक रूप से सुरक्षित होंगे। बच्चों की उन्नति से आपको गर्व महसूस होंगे। आप भूमि भवन संबंधित खरीदारी कर सकते हैं। आपके कार्य प्रणाली में सुधार आने का योग बन रहा है। आप अपने कामकाज में लगातार तरक्की को हासिल कर सकते हैं। माता रानी की कृपा आपको हमेशा भारी धन लाभ दे सकते हैं। आप में सकारात्मक विचारों के साथ साथ आप अपने करियर और कामकाजों में आगे बढ़ सकते हैं। अविवाहित लोगों को विवाह का अच्छा रिश्ता मिल सकता है। रिश्तेदारों के साथ मिलना जुलना हो सकता है। भविष्य की योजनाएं सफल होंगी। घर में मेहमानों का आगमन हो सकते हैं। आपके भाग्य में जबरदस्त सुधार आने की संभावना है। व्यापारियों को व्यापार में फायदा होगा। बिजनेस को लेकर दिमाग में लगातार प्लानिंग चल सकते हैं। आपको कोई बड़ा निवेश करने से पहले सोचने का प्रयास जरूर करने होंगे। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में आपका व्यवहार और स्वभाव में आपको कुछ लोग आकर्षित हो सकते हैं। आप अपने पुराने मित्र को काफी ज्यादा मिल सकते हैं। नए लोगों से मित्रता हो सकती है। आप किसी भी प्रोजेक्ट में काम को शुरुआत कर सकते हैं। आप अपने सच्चे प्यार को प्राप्त कर सकते हैं। व्यापार में तरक्की का योग बन सकता है। आप लोगों को अपनी चीजों को आसानी से पूरे करने के मौके मिल सकते हैं। वैवाहिक जीवन में खुशियां भर सकते हैं। परिवार के साथ धार्मिक यात्राएं हो सकती हैं। जीवन साथी से प्रेम संबंधों में मधुरता मिल सकते हैं। पारिवारिक वातावरण भी आपका खुशनुमा बना रहेगा। आपको जीवन में लगातार आगे बढ़ने के मौके भी प्राप्त हो सकते हैं। बिजनेस या ट्रेड की सफलता काफी अच्छी होंगी। आपको जीवन में विशेष बड़ी खुशखबरी मिल सकती हैं।